अस्सालाम अलेकुम गाइस वेलकम बैट तुदा न्यू व्लोग तो आज के इस फ्लोग में हम एक और पक्रा एंसी सी ग्राउंड में लेकर जा रहे हैं तो वीडियो में आपको ले रहे हैं तो आप पक्रा भी दिखाएंगे और इन्जॉइ भी करेंगे तो माशाला यह वो दूसरा बक्रा है अब हम इसको एंसी सी ग्राउंड में लेकर जा रहे हैं तो यह भी मेरे उस दोस्का बक्रा जिससे आज है जो उस दिन हम लेकर गए थे बक्रा तो अब हम एंसी सी ग्राउंड तो आ गए तो अब हम इससे साइड पर कहीं बांगते हैं और तो आप एंसी ग्राउंड का व्यू भी देख लें यहां पर फुटबाल वाले खेया रहे हैं वहां पर किटटबाले और वाली पाल वाले तो फाइनली हम एंसी सी ग्राउंड को पहुंच गए तो बक्रा जो है वो यहां पर घास खा रहे हैं और हम यहां पर बैड़ गए तो अब है इसके भी नसल का पता करते हैं जो पहले वाला वाला पक्रा था वो तो जिंदी नसल आसे मूंदरा भी कहते हैं और इसका भी हम पता करते हैं तो अब हम इसकी भी निसल का पता करते हैं क्या खाता है और जिया तो आप बता एंदें बखर क्या क्मे खाता है यह कहता है भूसा । कहल। अड़ल जाला ठुखा ओर नसल च। क्या इसकी। डामांनी कहते है तो इसकी एज क्या होगी और जिक होगी 10 महीने要गां करुपानी के लिए है कि पोंद लेजाते हैं रुजाना रुजाना अच्छा कल ये थोड़ा ऐसे बुखार की तना इसे लग रहाता है कल ये घास भी नहीं खाया जा पिर इलाज किया है अभी शुक्र आप साइट अब घास भी खा रहा है तो अब हम बकरे का आखरी प्राउंड लगवाते हैं फिर तलते हैं घर की तरफ अब बगवाओ इससे अब भाग भी नहीं राज तो अब उन्देश तो बकरे का आखरी राउंड भी हमने लगवा रिया अब हम चलते घर की तरफ तो विलाकर करते हैं यहां पर एंड तो चैनल पे लिए हो तो चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब करें ले जाओ इसको तो मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में